नमस्कार, मैं हूं परवेश। शुरुआत करते हैं दिल्ली की 10 बड़ी खबरों की। दिल्ली में कोरोना संक्रमण पिछले पीक को भी पार कर गया है। खासकर रोजाना आने वाले नए मरीजों के मामले में दिल्ली में नया रिकॉर्ड दर्ज हुआ है। पिछले 24 घंटे में अट्ठाईस नए मामलों की पुष्टि हुई है, जो कोरोना महामारी के दो साल के दौरान दिल्ली में किसी एक दिन में संक्रमित होने वाले मरीजों की सबसे बड़ी संख्या है। इस दौरान 31 मरीजों की जान चली गई। एक दिन पहले ही दिल्ली में बुधवार को सत्ताईस नए मरीज और संक्रमण दर छब्बीस दशमलव चार शून्य परसेंट दर्ज हुआ था, जो अब तक का दूसरा सर्वाधिक नए मरीज का रिकॉर्ड था। एक दिन बाद ये रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया। इससे पहले दिल्ली में पिछले साल 20 अप्रैल को अट्ठाईस नए मरीजों की पुष्टि हुई थी, जो अब तक किसी एक दिन में सबसे ज्यादा था। उस दिन दिल्ली में छियासी हजार पांच सौ छब्बीस सैंपल की जांच की गई थी और संक्रमण दर बत्तीस दशमलव आठ दो परसेंट पाया गया था। लेकिन 13 जनवरी को दिल्ली में अट्ठानवे हजार आठ सौ बत्तीस सैंपल की जांच की गई और नए मरीजों का नया रिकॉर्ड बन गया। अभी दिल्ली में चौरानवे हजार एक सौ साठ मरीज एक्टिव हैं। इसमें से दो हजार तीन सौ उनहत्तर मरीज एडमिट हैं, छह सौ अट्ठाईस मरीज आईसीयू में हैं, अट्ठानवे मरीज वेंटिलेटर पर हैं। इसे मिलाकर कुल सात सौ अड़सठ मरीज ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं। एडमिट मरीजों में से 2080 मरीज दिल्ली के हैं और दो सौ नवासी मरीज दिल्ली से बाहर के हैं। स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन का कहना है कि दिल्ली में बहुत ज्यादा टेस्ट किए जा रहे हैं। नई पाबंदियों को लेकर पूछे गए सवाल के बारे में स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि दिल्ली में अभी लॉकडाउन का विचार नहीं है। डीडीएमए की अगली बैठक को लेकर भी अभी कुछ तय नहीं हुआ है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि दिल्ली में केस बढ़ रहे हैं और पीक को लेकर विशेषज्ञों की अलग-अलग राय है। कोई फरवरी के मध्य तक पीक की बात कर रहा है तो कोई अगले 10 से 15 दिनों में पीक आने की बात कर रहा है। दिल्ली में एडमिशन का डेटा संकेत दे रहा है कि जब अस्पताल में एडमिशन स्थिर हो गए हैं तो उम्मीद है कि केस भी जल्द कम होने शुरू होंगे। उन्होंने कहा कि पिछले दो साल का अनुभव ये रहा है कि अगर 100% फेस मास्क का नियम माना जाए तो इस बीमारी को काफी हद तक रोका जा सकता है। दिल्ली में मौतों की संख्या में बढ़ोतरी के बारे में स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि ज्यादातर मौत उन मरीजों की हो रही है जो हार्ट, कैंसर जैसी दूसरी बीमारियों से शिकार हैं। दिल्ली हाईकोर्ट ने जेएनयू कैंपस में कोविड केयर सेंटर की शुरुआत में देरी के लिए दिल्ली सरकार की खिंचाई की है। हाईकोर्ट ने कहा कि दिल्ली सरकार की निष्क्रियता के कारण कोविड केयर सेंटर की अब तक शुरुआत नहीं हो सकी। अदालत की ओर से बार-बार आदेश पारित करने के बाद भी कोविड केयर सेंटर की शुरुआत के लिए निर्देशों का सही मायने में पालन नहीं किया गया, जबकि जेएनयू की तरफ से पहले ही सेंटर बनाने के लिए साबरमती हॉस्टल के अंदर एक जगह निर्धारित कर दी गई थी। अदालत ने इस मामले की 19 जनवरी को होने वाली सुनवाई तक इस बारे में बताने को कहा है कि अदालत की ओर से पारित निर्देशों को क्यों लागू नहीं किया जा सका।
कोरोना महामारी के बढ़ते प्रकोप पर दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि सरकार को जल्द से जल्द बुजुर्गों और बीमार व्यक्तियों का टीकाकरण करना चाहिए। कोर्ट ने आदेश वरिष्ठ नागरिकों के लिए डोर टू डोर टीकाकरण पर तत्काल नीति बनाने की मांग संबंधी याचिका पर सुनवाई के दौरान दिया। हाईकोर्ट की बेंच को चौरासी साल की याचिकाकर्ता के वकील ने सूचित किया कि वो बिस्तर पर हैं और हेल्पलाइन पर कॉल करने के बाद भी उन्हें टीका नहीं लगा। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि दिल्ली सरकार का दावा है कि डोर टू डोर टीकाकरण अभियान चल रहा है। अगर डोर टू डोर अभियान चल रहा होता तो याचिकाकर्ता को अब तक टीका लग जाना चाहिए था। कोर्ट ने दिल्ली सरकार की वकील से कहा कि इस अभियान के तहत अब तक कितने लोगों को टीका लगाया गया है, इसकी जांच करें। अब अदालत ने इस मामले की सुनवाई 20 जनवरी तय की है। दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ प्रशासन सख्ती बरत रहा है। इसी कड़ी में करोलबाग की मशहूर दुकान रोशन दी कुल्फी का जिला प्रशासन ने एक लाख रुपए का चालान काट दिया। जानकारी के अनुसार जिस समय जिला प्रशासन की टीम दुकान पर पहुंची, उस समय दुकान में 50 लोग मौजूद थे और कोई भी कोविड प्रोटोकॉल का पालन नहीं कर रहा था। कई लोगों ने मास्क नहीं लगा रखा था, वहीं सोशल डिस्टेंसिंग का भी कोई पालन नहीं हो रहा था। प्रशासन की टीम ने दुकान में मौजूद सभी लोगों पर दो दो हजार रुपए का फाइन लगाकर कुल एक लाख रुपए का चालान काटा। करोल बाग में भी कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ प्रशासन ने सख्त कार्रवाई की। करोल बाग के नेवाला बाजार में एक शराब की दुकान को भी जिला प्रशासन की टीम ने सील कर दिया। यहां भी कोविड नियमों का उल्लंघन होने पर कार्रवाई की गई है। करोल बाग के एसडीएम ने बताया कि नेवाला बाजार में एक शराब की दुकान पर कोविड नियमों का उल्लंघन होते देखा गया, जिसके बाद कार्रवाई करते हुए दुकान पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया। साथ ही दुकान को भी सील कर दिया गया। दिल्ली के डीएसएसबी परीक्षा में अपनी जगह दूसरे से परीक्षा दिलाकर टीचर बनने वाले को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने फर्जी तरीके से शिक्षक बनने के आरोप में रवि डबास नाम के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। अब पुलिस को रवि की जगह परीक्षा देने वाले की तलाश है। क्राइम ब्रांच के डीसीपी राजेश देव के मुताबिक डीएसएसबी ने साल 2019 में दिल्ली पुलिस को शिकायत दी थी, जिसमें सहायक प्राथमिक शिक्षक और एमसीडी स्कूल शिक्षक चयन के लिए 2018 में आयोजित डीएसएसएसबी की परीक्षा में कुछ लोगों के अपनी जगह दूसरे उम्मीदवार से परीक्षा दिलवाने के बारे में लिखा था। जांच में पता लगा कि कंझावला निवासी रवि को दक्षिणी एमसीडी में प्राथमिक शिक्षक पद के लिए चुना गया। रवि ने खानपुर परीक्षा केंद्र पर अपनी जगह दूसरे व्यक्ति से परीक्षा दिलाई थी। पुलिस ने इस परीक्षा केंद्र की वीडियो रिकॉर्डिंग खंगाली तो पता चला रिकॉर्डिंग में रवि परीक्षा केंद्र के अंदर और बाहर कहीं भी नहीं दिखाई दिया। परीक्षा के दौरान उम्मीदवारों को एडमिट कार्ड की दूसरी प्रति पर अंगूठे का निशान लगाना था। आरोपी रवि डबास के नमूने के अंगूठे का निशान और प्रवेश पत्र पर लिए गए उम्मीदवार के अंगूठे के निशान मैच नहीं किए। इससे रवि डबास के किसी दूसरे से परीक्षा दिलाने का आरोप साबित हो गया और पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस अब रवि से पूछताछ कर उसकी जगह परीक्षा देने वाले की तलाश कर रही है।
दिल्ली की सड़कों पर आज से अत्याधुनिक सुविधाओं वाली 100 नई बसें सड़कों पर दौड़ेंगी। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इन बसों को हरी झंडी दिखाकर शुरुआत करेंगे। 12 मीटर लो फ्लोर एसी नई सीएनजी बसों के रूट्स भी फाइनल हो गए हैं। इन बसों को ग्रामीण इलाकों से भी जोड़ा गया है ताकि जहां पर बसों की कमी है वहां पर लोगों को बसें आसानी से मिल सकें। नई बसों में जीपीएस, पैनिक बटन, सीसीटीवी, आपातकाल के दौरान लाइव वीडियो स्ट्रीमिंग जैसी सभी आधुनिक सुविधाएं हैं। ये सभी बीएस सिक्स कैटेगरी की बसें हैं। इनमें दिव्यांगजनों के लिए रैंप की सुविधा भी है। महिलाओं के लिए पिंक सीट दी गई है। मंत्री कैलाश गहलोत ने विभाग को निर्देश दिए थे कि दिल्ली में जहां-जहां बसों की कमी की परेशानी सामने आ रही है, उन सभी जगहों को नई बसों से कवर किया जाएगा। राजधानी दिल्ली में ठंड बढ़ गई है। कई इलाकों में आज सुबह भी घना कोहरा छाया रहा, जिसकी वजह से विजिबिलिटी में भी कमी आई है। लोगों के जनजीवन पर असर पड़ा है। कपकपाती ठंड से बचने के लिए लोग अलाव का सहारा ले रहे हैं। इस तरह दिल्ली पर कोहरे और ठंड की दोहरी मार है। जानकारी के अनुसार दिल्ली के शेखसराय इलाके में आज सुबह साढ़े चार बजे घना कोहरा देखा गया। इस दौरान विजिबिलिटी 50 मीटर से 100 मीटर की ही रही। उधर राजधानी के कई इलाकों में सुबह सात बजे के दौरान घना कोहरा देखा गया। इस दौरान यहां की विजिबिलिटी तकरीबन 100 मीटर रही। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में सुबह से ही ठंड काफी देखी गई। राजपथ में ठंड और कोहरे का कहर देखने को मिला। मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली में आज का न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 16 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। मौसम विभाग ने भी कोहरे के छाए रहने की संभावना जताई है। दिल्ली वालों के लिए राहत, दिल्ली का हरित क्षेत्र बढ़ा। केंद्र ने जारी की रिपोर्ट 2019 की तुलना में 18 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। पर्यावरण मंत्री के मुताबिक केंद्रीय पर्यावरण मंत्री ने गुरुवार को राज्य वन रिपोर्ट 2021 जारी की। ये रिपोर्ट भारतीय वन सर्वेक्षण की केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने तैयार की है। एसएफआर 2019 के अनुसार दिल्ली का ट्री कवर एक सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर था, जो बढ़कर एक सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर हो गया है। इसका मतलब है कि बीते दो सालों में 18 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। वहीं ग्रीन कवर मध्यम घना जंगल क्षेत्र में भी इजाफा हुआ है। हालांकि बहुत घने जंगल के 6.2 वर्ग किलोमीटर में कोई बदलाव नहीं हुआ है। वहीं खुला जंगल जो पहले एक सौ बत्तीस दशमलव तीन शून्य वर्ग किलोमीटर था, वो अब घटकर एक सौ इकतीस दशमलव छह आठ वर्ग किलोमीटर हो गया है।
आप देख रहे थे द भारत खबर। हमारी बाकी की खबरों के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। शुक्रिया।